आज हम बनाएंगे आलू और सूजी से बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी चटपटा नया नाश्ता। अगर आप समोसा, कचौरी, पकौड़ी खाने का शौकीन हैं तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर में जिन्हें भी खिलाइएगा सभी को बहुत पसंद आएंगे और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को फ्रेंड विथ फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सुपर टेस्टी नाश्ता। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी का डो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम ऑन कर दिए हैं और सूजी का डो लगाने के लिए यहाँ पे हम डेढ़ कटोरी पानी डाले हैं और जिस कटोरी से हम पानी डाले हैं उसी कटोरी से एक कटोरी पूरा भर के सूजी लेंगे। तो यहाँ पे हम एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाले हैं और अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच नमक। तो नमक और ये जो रिफाइंड ऑयल डाले हैं इसे डाल वो काफ़ी सॉफ्ट और टेस्ट भी अच्छा आता है नाश्ता का, फीका फीका नहीं लगेगा नमक डालने की वजह से। तो यहाँ पे पानी जो है गर्म हो चुके हैं, उबलने लगे हैं। तब हम इसमें डाल देते हैं एक कटोरी सूजी और गैस का फ्लेम यहाँ पे हम मीडियम टू लो कर देते हैं। तो सूजी का डो लगाने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट में ये डो लग जाते हैं। तो यहाँ पे आप गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखिएगा और कंटिन्यू हाथ चलाते हुए सूजी को मिलाते रहिएगा, ये अपने आप डो के फॉर्म में आ जाएंगे। तो देख सकते हैं पहले से ज़्यादा गाढ़ा हो चुके हैं ये। तो और थोड़े देर के लिए हम इसे पका लेते हैं। तो देखिए ये कढ़ाई को छोड़ने लगे हैं, इसका डो जो है ये तैयार हो चुके हैं। तो इस तरह से आप मसलते हुए अच्छे से इसका डो लगाइएगा, बहुत ही आसानी से ये डो लग के तैयार हो जाते हैं। तो इसमें हमें दो से अढ़ाई मिनट का ही टाइम लगा है अभी और डो तैयार हो चुके हैं। तो इन्हें हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम ये जब तक सूजी ठंडा होगा तब तक हम आलू का मसाला बना लेते हैं। तो सूजी को हम थाली में ट्रांसफ़र कर दिए हैं, इन्हें साइड में रखते हैं और एकदम चटपटी सी आलू मसाला बना करके हम तैयार करेंगे। तो यहाँ पे पैन गरम हो गया था, पैन में डाले हैं एक छोटा चम्मच सरसों का तेल और आधा छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डाले हैं। और जीरा जब भून गए हैं, थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया है, तब हम इसमें एक मीडियम साइज का महीन कटा हुआ प्याज डाल दिए हैं। और प्याज को भी हम हल्का सा भून लेंगे जब तक इसका कलर चेंज होगा तब तक। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, डेढ़ से दो मिनट लगेगा प्याज को भूनने में आपको। तो ये थोड़ा सा भून गए थे तो इसमें हम दो हरी मिर्च काट के डाल दे रहे हैं। तो इन्हें प्याज के साथ में मिला लेते हैं और इसी के साथ में हम यहाँ पे एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक लहसुन डाल देते हैं। और गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई रखिएगा, पूरे हाई फ्लेम पे कलर चेंज हो जाएगा और अच्छे से भुनेंगे नहीं और अदरक लहसुन जो है वो पैन में चिपकने लगेंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम आप मीडियम टू लो रखिएगा और इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये मिल चुके हैं और अच्छे से भून चुके हैं अदरक लहसुन सब, देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो गया है। तब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो से तीन पिंच के करीब हम हल्दी पाउडर डालेंगे एक छोटा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें जीरा पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला का पाउडर डाल देंगे। और हमें इसमें कोई भी मसाला का हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, आप चाहे तो अमचूर पाउडर सभी इसमें डाल सकते हैं। तो इन्हें मिला लिए हैं प्याज के साथ में और ये मसाला जो है काफ़ी सूखा सूखा लग रहा था, अच्छे से भून नहीं रहे थे। तो इसमें हम दो से तीन चम्मच के करीब पानी डाल दिए हैं और इन्हें हम तब तक भूनेंगे जब तक ये मसाला फिर से सूख ना जाए। तो ये मसाला सूख चुके हैं, देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देते हैं उबला हुआ आलू। तो यहाँ पे हम चार ठो आलू को उबाल के रखे थे, ठंडा हो चुके हैं। तब हम इसे छील लिए हैं और हाथ से क्रश कर लिए हैं हल्का सा और इसमें डाल दिए हैं। तो मिलाते हुए आलू को भी हम अच्छे से भून लेंगे। और ध्यान देने वाली बात, गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, नहीं तो आलू अच्छे से मिलेंगे नहीं और जलने लगेंगे। तो मिलाते हुए अच्छे से आपको मसाला के साथ में भून लेना है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ताज़ा फ्रेश हरा धनिया डाल देते हैं। इनमें धनिया का पत्ता डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आपके पास अवेलेबल हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप पूरे तरह से इसे स्किप कर सकते हैं। तो आलू का मसाला जो है वो मिल चुके हैं अच्छे से और भून भी चुके हैं। तो लीजिए तैयार हो चुके हैं आलू मसाला। तो इन्हें हम साइड में रखते हैं ठंडा होने के लिए। तो जब तक आलू का मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम दूसरा तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक मिक्सिंग बाउल लिए हैं और इसमें हम चार से पाँच चम्मच के करीब गेहूँ का आटा डाले हैं और इसमें डाल दिए हैं थोड़ा सा धनिया का पत्ता, एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल और आधा छोटा चम्मच कलौंजी डाल देंगे। और अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, लाल मिर्च कुटा हुआ, और स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे और इसका पतला सा घोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये जो घोल है ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, इस तरह का घोल आपको बना करके तैयार कर लेना है। तो घोल तैयार हो चुके हैं, इन्हें हम साइड में रखते हैं और कोई भी लम्स वगैरह नहीं है तो इसे साइड में रख दिए हैं। अब चलिए हम सूजी भी अच्छे से ठंडा हो चुके हैं तो इन्हें गूँथ लेते हैं। अगर आपको सूजी थोड़ा सा हार्ड लगे तो इसमें आप एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं और ना परफेक्ट है तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मुझे थोड़ा सा हार्ड लग रहा था तो हम इसमें एक चम्मच के करीब पानी डाले हैं। तो अच्छे से सूजी गूँथ चुके हैं, चिकना सा डो इसका लग के तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसका नाश्ता बना लेते हैं। तो ये जो सूजी का डो है इसमें से हम दो ठो लोई तोड़ लेते हैं और बराबर में तोड़ेंगे। लोई का साइज हम थोड़ा सा बड़ा ही रख रहे हैं, पूरा छोटा नहीं रखेंगे। तो इन्हें हम हाथ थोड़ा सा धो लेते हैं, फिर हम नाश्ता बनाएंगे। तो यहाँ पे हम चकला लिए हैं और चकला में थोड़ा सा सूखा आटा लगाए हैं। तो इसे हम अब बेल लेते हैं बड़ा सा रोटी के जैसे और इसे पराठा के जैसे थिकनेस रखेंगे, रोटी के तरह पूरा पतला नहीं हम बेलेंगे। तो इसका साइड सब जो है किनारा सब ये थोड़ा सा फटेंगे क्योंकि सूजी है, और इसे साइड हम काट करके निकाल देंगे बाद में। तो इन्हें हम रोटी के जैसे एकदम बड़ा सा बेल लिए हैं। तो इसका जो साइड का पार्ट सब है इन्हें हम काट करके निकाल देते हैं और इन्हें हम स्क्वायर शेप में कट कर रहे हैं। तो आप जैसा भी चाहे वैसा आप कट कर सकते हैं।
तो इन्हें हम चारों तरफ से काट करके निकाल देते हैं और जहाँ से स्क्वायर शेप बराबर में बने उतना तक आप काट लीजिएगा। तो साइड वाला जो है, जो डो बचा हुआ है उसमें हम मिला देंगे और इन्हें हम फिर से स्क्वायर शेप में कट करेंगे। तो एक साथ में चार ठो नाश्ता बन करके ये तैयार होगा। तो आलू इधर में ठंडा हो गया है, तो एक चम्मच के करीब हम आलू का मसाला लेंगे और इस तरह से गोल करते हुए ये जो सीट बना के रखे हैं इसके ऊपर में रख देंगे और इसे दबाते हुए हम इस तरह से बंद कर देंगे। तो सूजी है बहुत ही आसानी से बंद हो जाते हैं, इसमें आपको पानी वगैरह लगाने का ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही चिपक जाते हैं अच्छे से। तो देख सकते हैं एक ठो नाश्ता जो है ये तैयार हो चुके हैं और ऊपर से भी हल्का सा प्रेस कर दीजिएगा ताकि आलू का मसाला जो गोल था वो थोड़ा सा चपटा हो जाएंगे और सभी तरफ अच्छे से सूजी में चले जाएंगे। तो इसे हम ऊपर से डिज़ाइन देने के लिए थोड़ा सा कट लगा देते हैं ताकि देखने में ये सुंदर लगे। आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं। तो इन्हें हम कट लगा दिए हैं। तो बाकी का सभी जो नाश्ता बचा हुआ है चकला के ऊपर में उन्हें भी हम सेम तरह से ही बना करके तैयार कर लेते हैं। तब हम इसे फ्राई करेंगे। तो सभी नाश्ता को हम बना करके तैयार कर लिए हैं। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम पैन में तेल डाले हैं, तेल गरम हो चुके हैं और ये जो घोल बना के रखे थे उसमें हम एक ठो नाश्ता उठाएंगे और इस तरह से इसमें डीप करते हुए इसमें डाल देंगे ताकि ये जो घोल में डीप रहेंगे तो आलू मसाला जो डाले हैं इसमें और ऊपर से कट लगाए हैं वो डिजाइन भी दिखेगा और आलू मसाला निकलेंगे नहीं और खाने में ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो एक साथ में चार से पाँच नाश्ता हम डाले हैं और नाश्ता के बीच में आपको थोड़ा सा गैप रखना है क्योंकि हम गेहूं के आटा में इसे कोट किए हैं तो ये एक दूसरे में चिपक जाएंगे। तो आप इस बात पे ध्यान देते हुए थोड़ा सा गैप रखिएगा और अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे तल लीजिएगा। तो एक तरफ से ये सेक चुके हैं तो इसका हम साइड चेंज कर देते हैं और साइड चेंज करने के बाद में भी इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो आपको अलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक इसे आपको चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा एक बैच को फ्राई होने में। और गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई रखिएगा, पूरा लो फ्लेम पे आपको इसे नहीं फ्राई करना है, नहीं तो नाश्ता ज़्यादा ऑयली हो जाएगा और फ्राई करने में फिर आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आप हाई फ्लेम पे भी इसे फ्राई कर सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक हम इसे अच्छे से फ्राई किए हैं। तो ये नाश्ता जो है एक बैच फ्राई हो चुके हैं और दूसरा बैच जो है उसे भी हम सेम तरह से ही फ्राई कर लेंगे।
तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को फ्रेंड विथ फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।